आज की वीडियो में हम देखेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ Immovable Property. ये इतनी इम्पोर्टेंट क्यों है और ये Immovable Property से इतनी ज़्यादा अलग क्यों है, ये देखेंगे हम बेसिकली। तो Immovable Property होती है तो हम अगर हम मोटा मोटा देखें तो वो लैंड ही है। पहले की वीडियोस में हमने देखा कि Immovable Property में क्या आता है। एक तो लैंड आता है Immovable Property में, दूसरी चीज़ क्या आती है, जो बेनिफिट्स जो लैंड से अराइज होती है वो आता है, और तीसरी चीज़ क्या आती है, जो चीज़ें लैंड से अटैच्ड हैं वो आती है। तो बेसिकली हम देखें तो लैंड के अराउंड ही रिवॉल्व हो रहा है इंपॉर्टेंस। और लैंड क्या है, एक लिमिटेड रिसोर्स है, अनलाइक मूवेबल प्रॉपर्टी जो कि बहुत ज़्यादा डुप्लीकेट्स बन सकते हैं। अगर कोई चेयर है जो मूवेबल है उसके बहुत ज़्यादा डुप्लीकेट्स हो सकते हैं, लेकिन जो लैंड है वो लिमिटेड है, वो उतना ही रहेगा। तो इस वजह से Immovable Property as compare to movable property बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। दूसरा पॉइंट हम, हम देखते हैं जो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट है, उसमें भी हमें यहाँ पे Immovable Property की इम्पोर्टेंस दिखाई देती है कि जैसे अगर कोई, अ, contract for sale of immovable property है तो वहाँ पे प्रिजम्पशन रहता है कि प्रॉपर्टी, अ, वहाँ पे प्रिजम्पशन रहता है कि वो जो कॉन्ट्रैक्ट वो परफॉर्म ही होना चाहिए। लेकिन ऑन द अदर हैंड ऐसा कोई प्रिजम्पशन मूवेबल प्रॉपर्टी में नहीं होता। क्यों? अगर कोई अगर किसी का किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट है कि वो उसको दस कॉटन कैंडी से, सेल करेगा, लेकिन अगर उसने वो उसको सेल नहीं करी तो उस जो दूसरा बंदा है उसको इतना ज़्यादा डैमेज नहीं होगा, वो कहीं और से भी कॉटन कैंडी खरीद सकता है। लेकिन ऐसा Immovable Property मतलब लैंड में नहीं होगा, लैंड लिमिटेड है, वो बहुत ज़्यादा डुप्लीकेट्स नहीं बन सकते, इतनी आसानी से अवेलेबल नहीं है। अगर किसी ने कॉन्ट्रैक्ट करा है फॉर सेल ऑफ लैंड तो उसका प्रिजम्पशन है कि वो परफॉर्म ही होना चाहिए, क्योंकि अगर वो परफॉर्म नहीं हुआ तो उसको बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाली है दूसरा वैसा ही लैंड ढूँढने में। तो इसलिए दूसरा पॉइंट ये हो गया। एंड थर्ड पॉइंट है रजिस्ट्रेशन। जो भी मूवेबल प्रॉपर्टी होती है, लिमिटेड प्रॉपर्टी होती है, उसका रजिस्ट्रेशन इम्पॉर्टेंट ज़रूरी होता है हमारे इंडियन लॉ में। लेकिन मूवेबल प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन ज़रूरी नहीं है, Immovable Property का रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है। ऐसा क्यों है? एक है एमिनेंट डोमेन थ्योरी, जो कि कहती है जो सारी प्रॉपर्टी है वो स्टेट को बिलोंग करती है और स्टेट हमें अपने प्लेजर पे प्रॉपर्टी देता है। सिटीजन्स को स्टेट की परमिशन एंड स्टेट के प्लेजर के ऊपर हमको प्रॉपर्टी मिलती है, अदरवाइज़ हमारा प्रॉपर्टी पे कोई हक नहीं है। एमिनेंट डोमेन थ्योरी ये कहती है, जो कि सच भी है क्योंकि ये पब्लिक पर्पस के लिए स्टेट हमसे प्रॉपर्टी ले भी सकता है। और जो दूसरा रीज़न है रजिस्ट्रेशन का कि वो एक लिमिटेड प्रॉपर्टी है तो उस पर हमसे वो स्टैम्प ड्यूटी और प्रॉ-, प्रॉपर्टी टैक्सेस लेता है और उसको वो मेंटेन करना चाहता है पूरे अच्छी तरीके से, ताकि स्टेट हमसे टैक्सेस कलेक्ट कर पाए और सर उनको प्रॉपर फंक्शनिंग हो और कोई दिक्कत ना हो।
और इस वजह से ही अगर आप देखते हैं तो कोर्ट में भी अगर कोई थर्ड बंदा क्लेम कर देता है किसी की प्रॉपर्टी के ऊपर, तो जब तक वो कोर्ट का सेटलमेंट नहीं होता वो प्रॉपर्टी को हम किसी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। तो इस वजह से रजिस्ट्रेशन वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
अब हम देखते हैं property classification in English law. काफ़ी सिमिलर कॉन्सेप्ट है इंडियन लॉ के जैसे ही, लेकिन बस थोड़े वर्ड्स चेंज हैं। इंडियन लॉ में जैसे हम प्रॉपर्टी को क्लासीफाई करते हैं between movable and immovable property, यहाँ पे क्लासीफाई करते हैं between realty and personality. Realty property वो हो सक होती है जिसको हम रिकवर कर सकते हैं। तो अगर क्या हमारी प्रॉपर्टी के साथ कुछ रॉन्ग होता है तो हमारे पास क्या रेमेडी होती है, या तो रिकवर हो सकती है या फिर हमें उसके अगेंस्ट डैमेजेस मिल सकते हैं। तो रियलिटी प्रॉपर्टी वो है जिसको हम रिकवर कर सकते हैं, और पर्सनैलिटी प्रॉपर्टी वो है जिसके पास हमारे पास राइट टू रिकवर नहीं है, हमारे पास ओनली राइट टू डैमेजेस है। तो English Law में क्या होता था, जो लैंड होता था उसको कहते थे रियलिटी प्रॉपर्टी, क्योंकि हम उसमें उसके पास हमारे पास राइट टू रिकवर होता था। लेकिन पर्सनैलिटी प्रॉपर्टी वो होती है जिसमें जो कि होते हैं गुड्स, जिनके पास हमारे पास राइट टू रिकवर नहीं होता, ओनली राइट टू डैमेजेस होता है। तो वहाँ पे ये दो तरीके की प्रॉपर्टी होती है, रियलिटी और पर्सनैलिटी। रियलिटी मतलब जिसमें रिकवर हो सकता है और इसमें लैंड आता है, और पर्सनैलिटी मतलब गुड्स जिनके पास हम हमारे पास रिकवर करने की राइट नहीं होता। इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें ताकि आपको ये पीपीटी मिल सके। Thank you.